नमस्कार दोस्तों, सात नए नियम जो कि अप्रैल 2021 से लागू हो गए हैं। अगर आप लोग पैसे कमा रहे हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ज़रूरी है क्योंकि ये Income tax से रिलेटेड है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा जिससे कि वो लास्ट टाइम वाले बर्डन से बच सके, वरना इस समय के जो रूल बने हैं वो थोड़े से सख्त कर दिए गए हैं और अगर आप लोग tax वगैरह समय से नहीं भरते हो तो आप लोगों को ज़्यादा चार्जेस देने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला नियम है ईपीएफ को लेकर के। मैंने इसके लिए आप लोगों को एक वीडियो भी दी है कि 2.5 लाख वाला इंटरेस्ट रेट किस तरह से है। तो देखिए 2.5 लाख तक अगर आप लोगों का वीपीएफ या फिर ईपीएफ अकाउंट में इन्वेस्ट होता है और उससे आप लोग ब्याज कमा रहे हैं तो आप लोगों के जो भी इंटरेस्ट रेट्स होंगे, जो भी आप लोगों की अर्निंग हो रही है इंटरेस्ट रेट के रूप में, उस पर आप लोगों को किसी भी तरह का ब्याज नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपका इन्वेस्टमेंट 2.5 लाख से ऊपर हो रहा है, तीन लाख रुपए मान लीजिए हो रहा है या फिर चार लाख रुपए, एक एग्जाम्पल के थ्रू हम मान लेते हैं, जैसे कि दो दो लाख पचास हजार है तो दो लाख सत्तर हजार आप मान लो, तो बीस हजार जो एक्स्ट्रा अमाउंट है उस पर जो आप लोग इंटरेस्ट ऑन करोगे ना, वो इंटरेस्ट आप लोगों की टैक्सेबल होगी, तो उस पर आप लोगों को taxes देने पड़ेंगे। ठीक है। दूसरा tax ऑन यूलिप, ये भी दोस्तों अप टू 2.5 लाख आपके जितने भी यूलिप खुले हुए हैं, ठीक है, एक साल में मिला करके अगर उनका प्रीमियम जा रहा है 2.5 लाख से ऊपर, तो वहां पर भी उसकी अर्निंग पे आप लोगों को taxes देने पड़ेंगे। नेक्स्ट चीज दोस्तों कि आपके लिए एक काफ़ी अच्छी सुविधा कर दी गई है कि अब प्रीफिल्ड आईटीआर आएंगे। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों की प्रीफिल्ड होगी। पहले क्या था कि आप लोगों का नाम, आधार कार्ड और पेन वगैरह जब आप लोग लॉगिन करते थे तो वहाँ पे आप लोग दे देते थे, लेकिन अब क्या होगा कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि टीडीएस वगैरह ये सब कुछ, मतलब कि अगर आप लोग एक एम्प्लॉई हैं तो केवल आप लोगों को एक छोटी बहुत डिटेल डालनी पड़ेगी, जैसे कि आप लोग कह लीजिए करेक्शन कर सकते हैं। तो ये एक काफ़ी बढ़िया हो गया है कि अब आप लोगों को ज़्यादातर सीए के चक्कर में फंस करके एक्स्ट्रा पैसे वगैरह नहीं देने पड़ेंगे। हाँ, लेकिन अगर आप लोगों को इसकी नॉलेज नहीं है तो ज़रूर आप लोगों को सीए से ही अपना आईटीआर फाइल करवाना चाहिए। लेकिन अगर आप लोग थोड़ा बहुत सीख लेते हो तो प्रीफिल्ड आईटीआर अब आप लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया होगा और आप लोगों के लिए सुविधाजनक बना दिया गया है। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों की प्रीफिल्ड आएंगी, कई सारी अलाउंस वगैरह जो कंपनी की तरफ से या फिर जो एम्प्लॉयर की तरफ से मिलती हैं उनमें ऑलरेडी मेंशन होंगे, तो आप लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया होगी, आप लोगों को बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं घूमना पड़ेगा। नेक्स्ट, सीनियर सिटीजन। तो दोस्तों सुपर सीनियर सिटीजन क्या होते हैं, जो पचहत्तर साल या फिर उससे ज़्यादा के हैं। सीनियर सिटीजन किनको मानती है गवर्नमेंट, जो साठ साल से ऊपर है उनको सीनियर सिटीजन, और पचहत्तर साल या फिर उससे ऊपर के हैं तो वो सुपर सीनियर सिटीजन हो जाते हैं। तो इनके लिए क्या है कि अगर वो पेंशन या फिर इंटरेस्ट अर्निंग पे अपने आप को डिपेंडेंट रखते हैं, जैसे कि एफडी से इंटरेस्ट अर्निंग हो रही है या फिर कोई भी एमआईएस स्कीम ले रखा है, जैसे कि सीनियर सिटीजन की सेविंग स्कीम ले रखी है, या फिर कोई पेंशन उनके रिटायरमेंट के बाद से मिल रही है, तो उनको आईटीआर फाइल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों की इनकम इसके अलावा किसी और सोर्स से हो रही है, जैसे कि आप लोगों की इनकम हो रही है रेंट अर्निंग से आप लोगों की इनकम हो रही है कैपिटल गेन्स वगैरह से, तो आप लोगों को वहाँ पे ये चीज़ें दिखानी पड़ेगी, तब आप लोगों को इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना जरूरी पड़ जाएगा। पांचवा और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आप सभी को ध्यान में रखना है, ये एक नया सेक्शन है जो कि जोड़ा गया है अंडर सेक्शन 206 ए बी। इसमें क्या है कि अगर आप लोग अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करते हो और आप लोगों का टीडीएस कटा है तो वो 10 से 20% तक कटेगा। अभी तक क्या था कि 5 टू 10% आप लोगों का टीडीएस कटता था, लेकिन अगर आप लोग आईटीआर फाइल नहीं करते हो या फिर अगर आप लोगों के पास अभी तक पैन कार्ड नहीं बना हुआ है तो जो भी आप लोगों की टैक्स डिडक्शन होती है एट द सोर्स, ठीक है, वो ज़्यादा आप लोगों की कटेगी, वो ज़्यादा आप लोगों को देना पड़ेगा। तो अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो बनवा लो, और अगर आपने आईटीआर फाइल नहीं करा है तो फाइल कर दो, टीडीएस वगैरह जो कटते हैं वो रिटर्न मिल जाते हैं आप लोगों को। तो इस पर आप लोग चूक मत करिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अंडर 206 आप लोगों को ज़्यादा चार्जेस देने पड़ सकते हैं। छठा कि अगर आप लोग आईटीआर फाइल करने में चूक जाते हैं तो अब आप लोगों को केवल गवर्नमेंट की तरफ से एक मौका दिया जाएगा। जी हाँ, अभी तक क्या था कि आप लोग पूरे financial year तीन तीन महीने तीन तीन महीने कर करके चार बार आप लोगों को मौका एटलीस्ट मिल जाता था, लेकिन अब आप लोगों को गवर्नमेंट केवल एक मौका देगी। उसके बाद अगर आप लोग लेट हो जाते हैं तो आप लोगों के लिए फिर दिक्कत आएगी कि आप लोग जितना भी लेट होंगे उस हिसाब से जितना अमाउंट होगा पाँच से दस हज़ार रुपए की आप लोगों को पेनाल्टी लग सकती है आप लोगों की इनकम के अकॉर्डिंग कि कितना बड़ा आईटीआर है आप लोगों का, कितने बड़े अमाउंट का आईटीआर है। ठीक है, इसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो दी है, आप लोग जाकर के चैनल पे जरूर सर्च कीजिएगा, चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के कि कितना हमारा अमाउंट होगा अगर हम लेट हो जाते हैं आईटीआर फाइल करने पे तो कितना हमें taxes देने पड़ सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कि आप लोगों का जो ग्रेवियांस होता था या फिर कह लीजिए जो लोग टैक्स चोरी करते वरते थे और या फिर जो लोगों को थोड़ी दिनों बाद, थोड़े सालों बाद कह लीजिए कि होश आता है कि हाँ भैया यहाँ तो मैंने मिस्टेक कर दी है, यहाँ पे मैंने टीडीएस कटा था लेकिन मैंने ये चीज़ नहीं दिखाई है या फिर इस तरह के फ्रॉड्स हुए हैं, तो अब क्या है कि अब केवल और केवल तीन साल का ही वो केस ओपन हो सकता है। इससे पहले छः साल तक ओपन हो सकता था, छः साल पहला आईटीआर अगर आपने फाइल किया है तो उस समय तक ओपन हो सकता था, लेकिन अब वो सीमा घट करके तीन साल हो गई है। तो ध्यान रखिए कि आप लोग कभी भी आईटीआर फाइल करने में कोई दिक्कत वगैरह ना किया करो, वरना आप लोगों को ही आगे चल करके परेशानी हो सकती है, क्योंकि आपकी हार्ड अर्न मनी है तो टैक्स भर रहे हो तो सही तरीके से भरो। और अगर आप लोगों का टीडीएस कटा है या फिर कैपिटल गेन हुआ है या फिर आप लोगों की कहीं से भी इंटरेस्ट अर्निंग हो रही है या फिर आप लोग रेंटिंग रेंट अर्निंग कर रहे हो, तो वो सारी चीज़ें दिखाओ। आप लोग पाँच दस हज़ार रुपये बचा करके बहुत बड़े राजा नहीं बन जाओगे, लेकिन हाँ वो अगर आप लोगों के आईटीआर में मेंशन होगी तो आप लोगों को उससे बहुत कुछ बेनिफिट भी मिल सकता है। तो बस ये कुछ सात अपडेट थे जो आप लोगों को ध्यान रखने हैं। अगर आप लोगों को इन सातों के बारे में पता था तो अपने लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर आपको नहीं पता था तो भी लाइक कर दीजिए, अगर आप लोगों को ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दीजिए, दूसरों के साथ शेयर करके उनको बताइए। चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे तो उसी तरह की इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक आती रहेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।